हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों, CRPF HCM and ASI का जो एग्जाम चल रहा है, हम लोग आज फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो कि जीके जीएस का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन पूछ रहा है उसको हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं। तो दोस्तों, आज का क्वेश्चन आपको पूछा हुआ था कि अरावली पर्वत की ऊंचाई कितनी है, जो कि इसका आंसर हो जाएगा 1722 मीटर। फिर आपको क्वेश्चन पूछा था कि कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर के गुजरती है, तो यह 8 राज्यों से होकर गुजरती है, जो आपका गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उसके बाद झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा तथा मिजोरम, यानी कि 8 राज्यों से होकर के कर्क रेखा गुजरती है। फिर आपका क्वेश्चन पूछा था कि सूर राजवंश का संस्थापक कौन था, तो शेरशाह सूरी। फिर आपको क्वेश्चन पूछा था कि मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया है, यह आपको अमेरिका से लिया गया है। दोस्तों, पॉलिटी से मौलिक अधिकार से क्वेश्चन आपको 2 या 3 पूछ ही रहा है हर एक शिफ्ट में, तो आप लोग मौलिक अधिकार जो चैप्टर है उसको पढ़ लें। ऐसे हम मौलिक अधिकार से संबंधित क्वेश्चन को हम लेकर के आएंगे प्रैक्टिस सेट, आप लोग उसे जरूर लगाइएगा। फिर आपको मौलिक कर्तव्य किस देश से लिया गया है, यह आपको रूस से लिया गया है, यह भी आपका क्वेश्चन पूछा हुआ है। फिर आपका पूछा है करंट अफेयर्स में, जो कि पुराना करंट अफेयर्स भी पूछ रहा है और नया करंट अफेयर्स भी पूछ रहा है, आरबीआई का 2021 का थीम क्या है, तो यह आपको स्मार्ट डिजिटल पेमेंट्स था। फिर चुनाव आयोग कौन से अनुच्छेद में आते हैं, तो यह आपको अनुच्छेद 324 में आते हैं। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं तुर्की की राजधानी कहाँ है, तो अंकारा हो जाएगा। फिर आपको जनगणना से भी क्वेश्चन पूछ रहा है, हर एक शिफ्ट में 2 से 3 क्वेश्चन जनगणना से भी पूछ रहा है, जो कि 2011 की जनगणना से पूछ रहा है। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या किस राज्य की है, तो यह आपका सिक्किम हो जाएगा। दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि डेली आपके लिए प्रैक्टिस सेट हम लेकर आएंगे। जो भी शिफ्ट आपका खत्म होगा उसके तुरंत बाद कल से हम प्रैक्टिस सेट आपके लिए लेकर के आएंगे। भारत की सबसे लंबी बांध कौन सी है, तो यह आपका हीराकुंड बांध हो जाएगा। फिर आपको पूछा हुआ था कि राम मंदिर के फैसला में न्यायाधीशों की पीठ में मुस्लिम न्यायाधीश कौन थे, यह आपको अब्दुल नजीर थे। फिर पूछा था क्वेश्चन कि सिंगलीला वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, यह आपको पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में स्थित है। जिनका भी एग्जाम होगा वो आप इस प्रैक्टिस सेट को जरूर लगाएं, क्योंकि आपको रिपीट क्वेश्चन भी पूछ सकता है। गोताखोर समुद्र में कौन सी गैस का मिश्रण लेकर उतरता है, तो यह आपको हीलियम और ऑक्सीजन गैस। 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जनजाति की प्रतिशत कितनी है, तो 8.6% है।
इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो यह भगत सिंह के द्वारा दिया गया था। फिर आपको क्वेश्चन पूछा था कि खालसा पंथ की स्थापना किसने की और कब किया था? तो गुरु गोविंद सिंह के द्वारा किया गया था सोलह सौ निन्यानवे में। फिर आपको क्वेश्चन पूछा था कि चिपको आंदोलन से संबंधित नेता कौन थे? तो यह आपको सुंदरलाल बहुगुणा थे। फिर क्वेश्चन आपको आया था कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम साक्षरता किस राज्य की है? तो यह आपका बिहार हो जाएगा। फिर पूछा था कि भारत की सीमा भूटान के साथ कितनी दूरी तय करता है? तो छः सौ निन्यानवे किलोमीटर। इससे भी रिलेटेड हम क्वेश्चन को लेकर के आएंगे, आप लोग उसे भी जरूर लगाएं। फिर क्वेश्चन आपको क्रिकेट से एक पूछा था कि ईशान किशन कितने गेंदों पर दोहरा शतक बनाया था? तो आपको 126 गेंदों पे बनाए थे। जामा मस्जिद किसने बनवाया था? शाहजहां ने बनवाया था। फिर क्वेश्चन विराट कोहली से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था कि विराट कोहली ने शतक लगाने के मामले में किस खिलाड़ी को पीछे छोड़ दिया? तो रिकी पोंटिंग को, जिन्होंने इकहत्तर शतक लगाए थे, विराट कोहली का बहत्तर शतक हो गया है। फिर आपको एक सती प्रथा से क्वेश्चन पूछा हुआ था कि सती प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल ने किया था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने किए थे, यह अठारह सौ उनतीस में। फिर आपको झावेरी बहन का संबंध किस नृत्य से है? तो यह मणिपुरी से है। स्टैटिक जीके से भी क्वेश्चन आपको पूछ रहा है, स्टैटिक जीके से भी संबंधित हम प्रैक्टिस सेट लेकर के आएंगे। सत्रिया नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो यह असम राज्य से संबंधित है। बिरजू महाराज को पद्म विभूषण कब मिला था? उन्नीस सौ छियासी में मिला था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, देश के किसी भी क्षेत्र में घूमने की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में है? तो यह आपको अनुच्छेद 19 के डी में है। श्रीलंका को 2030, श्रीलंका को 2030 में भारत ने, माफ कीजिएगा यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है, श्रीलंका को 2023 में भारत ने कि, कितने रनों से हराकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? तो आपको 317 रनों से हराया था, जो कि आपका हाल ही में मैच हुआ था, उसमें 317 रन से भारत ने श्रीलंका को हराया था। ये भी क्वेश्चन आपको पूछा हुआ था। फिर पूछा था कि आम बजट 2022 में शिक्षा के लिए कितनी राशि आवंटित किए गए? तो यह आपको बारह हज़ार आठ सौ अंठानवे दशमलव पाँच करोड़। आपको बजट से भी क्वेश्चन पूछ रहा है तो आप लोग बजट भी जरूर पढ़ लें। दिल्ली स्थित मुगल गार्डन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो अमृत गार्डन रखा गया है। फिर आपको क्वेश्चन एक पूछा हुआ था कि मोइनुद्दीन चिश्ती का मकबरा कहाँ है? तो यह आपको यह अजमेर में है। भारतीय संसद के उच्च सदन को किस नाम से जाना जाता है? तो उसको राज्यसभा के नाम से जाना जाता है। उच्च सदन राज्यसभा और निम्न सदन जब कहे तो लोकसभा हो जाएगा।
फिर आपको देख लेते हैं जनगणना 2011 के अनुसार तीसरा सर्वाधिक कम आबादी वाला राज्य है, तो सब तीसरा इसमें पूछा था कि तीसरा सर्वाधिक कम आबादी वाला राज्य, तो पहला सिक्किम हो जाएगा, दूसरा मिजोरम और तीसरा अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। फिर आपको पूछा था कि टिहरी बांध किन दो नदियों के संगम पर स्थित है, तो आपको भागीरथी और भिलंगना हो जाएगा। फिर आपको पूछा था कि दिल्ली के उपराज्यपाल कौन है, तो विनय कुमार सक्सेना। तो दोस्तों इतना ही क्वेश्चन, अ, हमें मिल पाया था, जो कि जितना भी क्वेश्चन है आप लोग देख सकते हैं, बहुत सारा लोग रिव्यू करा है, एकदम आपका ओरिजिनल क्वेश्चन है, कहीं से बना करके क्वेश्चन इसमें नहीं लाया गया है। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। जो भी आपका शिफ्ट खत्म होगा यानी कि 23 तारीख को, तो शिफ्ट खत्म होने के तुरंत बाद ही हम आपको क्वेश्चन को लेकर के आएंगे हर एक शिफ्ट का। उसके बाद रात में आपको तीनों शिफ्ट का आपको क्वेश्चन को लेकर आएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।